आज मैं आपको बताने जा रहा हूं अरिस्ट के बारे में अरिस्ट क्या होता है अरिस्ट होता है कि एक तरीके से आयू की मापना होता है आयू को कितनी आयू होगी या किस आयू में आपको बहुत ज्यादा कस्ट मिलेगा उसको अरिस्ट बोलते हैं तो अरिस्ट कब-कब आते हैं और कॉंडली में कैसे देखें अरिस्ट को वह बहुत इंपोर्टन विशे होता है कि यह जानना कि किस की किस आयू में अरिस्ट आने की संभावना है और अरिस्ट जो होता है वो काफी गहन कस्थ होता है जिससे बचना बहुत जरूरी होता है और उसकी रेमेडीज करना भी बहुत जरूरी होता है फलित में कहते हैं कि जब भी किसी कुंड़ी का परडिक्शन करें आयूर ग्यानबहावे सर्व विफलंप्रकर्टीत यस्मात वो कहता है कि फलित में जब भी विचार करें तो सरपर्थम आयू का विचार जरूर करें क्योंकि आयों के बीना सब निशवल है अगर अरिस्ट आप नहीं जानते कि अरिस्ट कब हो सकता है कब कुंडली में प्राब्लम हो सकती है तो योगों का भी कोई फाइदा नहीं होता तो इसलिए ये बहुत ज़रूरी है कि आपको ये मालून हो कि कुंडली में क्या आपकी कोई अरिस्ट लिखा है, क्या आपको मिर्ट्यू कारक कस्ट लिखे हैं, उसके बाद बाल्य वस्था में या थोड़ी बड़ी एज में, उसके बाद हम लोग उस चीज़ को देखेंगे कैसे उसकी रेविडीज किजा सकती है. ग्रहों के बल के बारे में कहते हैं, और शुकल पक्षो, तो ग्रह मजबूत होते हैं. शुकल पक्ष में या विशम राशी में पुरुष ग्रह जो होते हैं वो बल्वान होते हैं इसी प्रकार क्रिशन पक्ष में और सम राशी में इस्तरी ग्रह बल्वान होते हैं और बल्वान ग्रह अगर आपकी कुंडली में हैं तो वो अरिस्ट का भंग करते हैं अरिस्ट मीं सूर्य है, मंगल है, गुरू है ये सब पूरुश ग्रह है शणी और बुध नकुंसक ग्रह है चंद्रमा, शुक्र ये इस्त्री ग्रह है ये हम जानते ही है तो जो पूरुश ग्रह है अगर वो आपके विश्म राशी में है और शुक्र पक्ष का आपका जन्म है तो आपके ऐसे ग्रह मजबूत होते हैं और अगर कृष्ण पक्ष का जन्म है और उसमें इस्तरी समराशी में ग्रह हैं इस्तरी का ग्रह तो वह है वो बली होते हैं अरिस्त योग के बारे में बहुत सिंपल सा कहा गया है यानि ये कहते हैं कि यदि ब्रस्पती अस्टम भाव में हो और सूर्य चंद्रमा मंगल और शनी की उसपर दरस्टी हो सूर्य चंद्रमा मंगल और शनी की उस पे द्रस्टी हो तो तीन वर्षों में ही अरिस्ट योग बन जाता है तीन वर्षों में ही बाले वस्ता में अरिस्ट होता है ये इसके अंदर बताया गया है, शास्त्रों में लिखा गया है, सारा वल्ली के अंदर भी लिखा गया है, अरिस्तियोगा अध्याय के अंदर, उसमें बताया है कि यदि ब्रस्पती आठवे भाव में हो, मेश राशी आप रश्चिक राशी में हो, और फिर सूर्य चंद्रमा मंगल और शनी की द्रस्टी हो तो तीन वर्षों में अरिस्त योग बनता है और साथ साथ अगर शुक्र की द्रस्टी भी मिल जाए तो वो अरिस्त योग थोड़ा टल जाता है वो तीन मंगल की राशियों में हो मंगल कि राशी कौन कौन सी होती है मेशlorाशी वर्श्विक राशी तो वक्रि ग् करभ शनी या यूमानिए कि सनी मंगल की राशियों में हो और वक्रि हो जाए मिन और चंड्रमा केंद्र में हो या छह hebben बाम है और शनी पर बंगल की दर्स्ती हो तो बालग धो विरस्ट के बीटर ही अरिस्ट को प्राप्त करता है यह कुंड लिगेंदर देखने लायक चीज है बहुत जादा अरिस्ट पहले जमाने में तो अरिस्ट का मतलब हुआ करता था कि एक तरीके से मृत्यू को प्राप्त होता है बोलते थे लेकिन आप मेडिकल साइंस इतनी तरखी कर चुकी है इतना सब कुछ हो चुका है तो अब वो चीज तो नहीं होती लेकिन अरिस्ट का मतलब आप समझ सकते हैं कि बहुत कस्ट को प्राप्त होता है मृत्यू कारक कस्ट को प्राप्त होता है तो शनी यदि मंगल की राशियों में हो शनी यदि मेश राशी में हो या प्रशिक राशी में हो और वक्री हो तथा चंद् ये क्या बोलते हैं ये कहते हैं सूर्य वे चंद्रमा से युक्त अगर शनी हो अगर सूर्य और चंद्रमा आपकी कुंडली में किसी कुंडली में सूर्य चंद्रमा के साथ शनी बैठा हुआ है तो नौ वर्षों के भीतर अरिस्थ होता है ऐसा किसने कहा है? ऐसा एक भ्रह्म शौन नामक आचारिया है उन्होंने बोला है उन्होंने कहा है कि सूर्य चंद्रमा से युक्थो और शनी सूर्य चंद्रमा और शनी तिनों युक्थों तो नौ वर्षों के भीतर अरिस्ट योग होता है मंगल सूर्य वैशनी यही दूसरी सात्वी राशियों में आठवे भाव में हो मंगल सूर्य वैशनी यह ध्यान देना है कि मंगल सूर्य और शनी ये तीनोग्र रहे ये डूसरी और सातवी राशियों में तो ये अरिस्ट को प्राक्ट होता ही है तो ये अरिस्ट योग बताए गया है ये कुंड़ी में देखना बहुत जड़ूरी है आप सब योगों के पहले कि राज योग है है यह योग है कोई और योग बता रहे हैं आप तो उसके पहले एक बार अरिस्ट योग भी जरूर देह लिए कि कहीं ऐसा तो नहीं कि बहुत कस्ट आने वाला है जाकते या मिर्ट्यू कारक कस्ट आने वाला है जाकते दूसरा बोलते हैं बहुत सिंपल है ये बी हमारे उसके इंदर बताया गया है शास्त्रों में कि अगर आठ्वे स्थान में दूसरी और सात्वी राशी हो दो नंबर राशी मिल्द रशव राशी हो साथ नंबर राशी हो तुला राशी हो आठवे स्थान में और उसमें एक भी पाफ ग्रह हो उस पे पाफ ग्रह की द्रस्टी हो अब ये क्या बोल रहे हैं ये बोल रहे हैं कि अगर आठवे भाव में कुंडली के आठवे भाव में दूसरे या साथ नंबर की राशी है दो नंबर की या साथ नंबर की राशी है शुक्र की राशी है ब्रशब राशी है या तुला राशी है और वहां पे पाप ग्रह बैठ तो उन राशियों में पाप ग्रह बैटा हो और किसी भी एक पाप ग्रह की द्रस्ति हो तो चाहे अमरत ही क्यों ना पिया हो अरिश्ट हो के ही रहता है तो अरिश्ट जो योग है ये बहुत वैसा योग है जिसको ध्यान देना कुंडली के अंदर बहुत जरू है लगन से छट चाहे बहाब में आठ्वे भाव में करक राशी में बुद्ध हो इसी एक में चटे में आठ्वे में और उस पर चंद्रमा की द्रस्ति हो तो चार वर्षों के भीतर प्रबल अरिस्ट होता है तो ये अरिस्ट के फल है जो बहुत इंपॉर्टन्ट है जिनको जानना बहुत जरूरी है एक कहते हैं कि जिस नक्षग में धूम-केतु का उदे हूँ धूम-केतु क्या होता धूम-केतु गैस, मिठी, धूल, वर्फ, इसका एक पुच्छल तारह होता है जो इससे मिलके बनता है जो सूरे के चार और वाखी ग्रहों के तरे चक्क्र लगाता है तो जिस नक्षत्र में धूमकेतु का उद्य हो उसी नक्षत्र में अगर किसी का जन्म हो जिस नक्षत्र में धूमकेतु का उद्य हुआ है अगर उसी नक्षत्र में किसी का जन्म होता है तो दो माहिने के अंदर अरिस्थ होता है दो मास में अरिस्ट होता है उसी नक्षत्र में किसी का जन्म होता है उस नक्षत्र में किसी का जन्म हो तो दो मासों के भीतर अरिस्ट होता है एक, आठ, दस, ग्यारा राशियों का सूर्य, यानि मेश राशी, वरशिक राशी, मकर राशी, कुम राशियों का सूर्य दसमें स्थान में हो, इनमें से किसी एक राशी में सूर्य हो और दसमें स्थान में हो, और पापी ग्रहे उसे देखते हूं, जो पापी ग्रहे में आप को बताए अभी तो निसंदेग तुरंद अरिस्ट करते हैं एक बहुत इंपॉटन्ट ये पॉइंट भी है कि राहू केंद्र में हो केंद्र कौन से भाव होते हैं हमारे पहला चौथा साथमा और दस्वान और उसको दो या दो से अधिक पाप रहे देखते हूं यहीं सूर्य शनी की दरस्टी हो या सूर्य मंगल की दरस्टी हो राहू केंद्र में हो और इसको दो या दो से धिक पाप रहे देखते हूं तो दस वर्ष या कुछ आचारियों उन्हें 16 वर्ष कहा है उसमें अरिस्थ होता ही है दस वर्ष के बीतर दस वर्ष की उम्र में या 16 वर्ष की उम्र में अरिस्थ होता ही है इसके बाद बताया गया है ये क्या बोलते हैं ये कहते हैं कि सभी पाप ग्रह अगर केंद्र तिकोंड में हो सभी पाप ग्रह सूर्य मंगल शनी राहु केतु ये जो पाप ग्रह कहलाते हैं अगर ये केंद्र भाव में और तिकोंड भाव में हैं यानि पहले पांचवे, नवे, चौथे, साथवे, दसवे भाब में हो और छटवे, अठवे और बारवे भाब में शुब रहे हो और सूर्योदे के समय जन्म हो अर्थाद लगन में सूर्य हो तो तुरंत ही अरिस्ट में पढ़ता है बालक यानि किसी बालक की कुंडली के अं प्रिक्ण में है और सारे शुब ग्रहे छटे, आटवे, आटवे, बारुवे भाब में बैटे हैं वो खडृत दे, शुब और और लगन में सूर्य हो तो तुररंत ही अरिस्थ होता है ऐसे में ध्यान देना चाहिए और उस बालक की विशेश केयर करने चाहिए जिसी कुनली में ऐसा चीज है क्योंकि अरिस्ट होने की संभाव नहीं होती है लगन नवांशेश जन्म राशीश वे लगनेश अब ये क्या बोलते हैं ये बोलते हैं लगन का जो नवांश है लगन आपका डीवन चार्ट में कोई लगन आता है फिर आप डीवन चार्ट में चेक करते हैं कि क्या लगन आता है तो उसका स्वामी आपकी जन्म राशी जहां आपका चंद्रमा है उसका स्वामी और आपका लगन का स्वामी डीवन चार्ट के अगर तीनों ही अस्थ हो और लगनेशद ये तीनों सूरे के सातना हो जिस सूरे करता है अगर सूरे से अस्त हो गए तो बिनाकारण ही अरिस्थ पुजाता है कुण़ी के लिद्व उतने ही वर्षों में द्रेश कॉनेश हो तो राशी के बरावर मासों में लगनेश जी छटे वाब में चला गया तो जिस राशी में गया अगर वो छे नंबर राशी में है तो छे वर्षों में साथ नंबर राशी है तो आठ नंबर वर्षों में आठ नंबर वर्षों में आठ वर्षों में आरिस्ट होने की संभावना होती है तो ये ध्यान देना होता है कि लगनेश जी किसी का छटे बाब में गया है तो चेक किजिए किस राशी में गया है और उस राशी की संग्या के बरावर के वर्षों में अरिस्थ होने की संभावना होती है लगन में अगर पाप दर्स्ट शनी हो तो सोले दिनों में पाप युक्त हो तो एक महीने में लगन में अगर शनी हो मतलब ये बहुत important point है किसी के लगन में अगर शनी बैठा है बहुत कुल्ने में मिलता है और पाप ग्रह से द्रस्ट है तो 16 दिन के अंदर और पाप ग्रह से द्रस्ट नहीं है पाप ग्रह से यूथ है तो एक महिने में अरिस्ट आवश्य होता है तो ये ध्यान देना बहुत जरूरी है ये सब शास्त्रों का मत है सारा वाली में आप अरिस्ट अध्याई के अंदर इसको पढ़ सकते हैं देख सकते हैं इसके बाद अरिस्ट भंग भी आता है ये योग भंग भी होते हैं तो वो कैसे होते हैं वो मैं आपको बता हुआ दी वक्री ग्रह से अरिस्ट वक्री ग्रह से अरिस्ट कैसे होता है शुब ग्रह जदी छे आठ भाव में हो शुब ग्रह जिदि छी आठ भाव में चले गए आपके शुब ग्रह कौन से हैं गुरू शुक्र है चंदर पक्षबली है और बुद्ध तवर्ख सूर्य पाथ ग्रह के साथ नहीं है तो शुब ग्रह अगर छटे आठवे बार्वे भाव में है और वक्री पापी ग्रहों से द्रस्थ है पापी ग्रह मींस सुर्य मंगल शनिराहू के तूब इसे द्रस्थ है जो वक्री हैउ पता शुब द्रस्थी नहीं है तो एक मास में ही अरिस्थ होता है तो जातक के जीवन में पहली महीने के अंदर ही अरिस्ट होता है तो ये कुंड़े में ये से पॉइंट्स देखने बहुत जरूरी है क्योंकि आप अरिस्ट का एडिया लगा लेंगे तो आप पहले से ही प्रिकॉशन लेके चलेंगे और प्रिइन्टिव मेजर ले सकेंगे लगन से दूसरे बारवे भाव में वह छटे आठवे में पापिक रहे दोनों और हो और शुब ब्रहों से कोई योग दरस्टी या सम्मंद ने बन रहा हो तो 6 मास में या 8 मास में बालक का अरिस्त होता है कस्ट होता है यह भी ध्यान देने वाली बात है चंद्रमा के साथ सूर्य वे मंगल दूसरे और पांचवे स्थानों में हो चंद्र कुजर वियुक्त है स्वै सुत स्थाने न चापी शुब द्रस्ट है मरनम शिशो प्रयच्छती वर्षे नवमे न संधे है यह क्या बोलते हैं यह कहते हैं चंद्रमा के साथ सूर्य हो वे मंगल हो और दूसरे या पांचवे स्थान में हो और शुब रह से द्रस्ट ना हो तो नवे वर्ष में शिशु को अरिस्ट देते हैं लगनेश आठवे भाब में चला गया हो आपकी कुंडली का लगनेश आठवे भाब में गया हो और उसे सभी या कई पापी ग्रह बलवान होकर देखें तो चौथे मास में अरिस्ट होकर ही रहता है यह मुनी का कथन है चंद्रमा सिंग राशी में हो और जम राशी यानि सूर्य शनी के साथ अस्तम इस्थान में हो और उसे शुक्र देखे तो राशी की संख्या के बरावर वर्षों में अरिस्ट होता है राश्री संख्या अगर पांस राश्री है चे राश्री है तो चे वर्षों में पांस राश्री है तो पांच वर्षों में अरिस्ट होता है वेरास्टे ये बोलते हैं कि एक छे बारे और आठ भाव में चंद्रमा पाप ग्रहों से युक्त हो पहले चटे आठ पे और बारवे और शुब रहे की द्रस्टी ना हो और केंद्र में कोई शुब रहे ना हो तो शिशु शिग्रही आजिस्ट को प्राफ होता है तो ये थे कुछ अरिस्ट के योग इसमें एक और भी बताया है चंद्रमा अगर लगन में हो चंद्रमा आपका लगन में है लेकिन सूर्य आसपास है दो या तीन घर आगे पीछे सूर्य है उसके चंद्रमा हो गया कृष्ण पक्षवाला चंद्रमा हो गया चंद्रमा अगर प्राया जीवन संचे बना रहता है ऐसे यवनों के आचारे का मत है तो ये थे अड़िष्ट के बारे में जो कुण्ट्ली में कि में नॉर्मल बिल्कुल अराम से कट जाए तो आशा करता हूँ आपको ये चेप्टर समझ माया होगा तो कहने लिए लाइक जरूर कीजेगा सब्सक्राइब जरूर कीजेगा शेर कीजेगा और इसके अलावा हम लोग अभी एडवांस एस्टेलोजी रेमेडीज प्रोफेशन मैच जोइन कर सकते हैं धन्यवाद जय श्यक्राश्टमाद